हार्ट अटैक का एक छिपा हुआ कारण है, जिसके बारे में कोई ज्यादा जानता नहीं है। ये बात Thomas E. Levy की एक किताब पर आधारित है, जिसका लिंक मैं नीचे डाल दूंगा। ये बात बेहद दिलचस्प है क्योंकि जो मैं कहने वाला हूं उसका मुझे व्यक्तिगत अनुभव है। सबसे पहले मैं आपको कुछ चीजें बताने वाला हूं जो इस किताब में लिखी हुई हैं। 101 मरीजों को मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन यानी कि हार्ट अटैक और कोरोनरी आर्टरी की प्रॉब्लम थी। उनमें से 78% लोगों ने अपना रूट कैनाल करवाया हुआ था और हार्ट की ये प्रॉब्लम्स रूट कैनाल में पैथोजन्स के इन्फेक्शन के कारण पैदा हुई थी। पैथोजन्स के डीएनए की जांच में पता चला कि ये उनके हार्ट में पहुंच गए थे। ये बड़ी अनोखी बात है और मैंने अपने एक वीडियो में भी इस बात का जिक्र किया है, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि बायोफिल्म बनाने वाले ये पैथोजेनिक सूक्ष्मजीव आपके हार्ट में क्या कर रहे हैं? ये सूक्ष्मजीव वहां कैसे पहुंचे और आपके दांतों से इसका क्या कनेक्शन है? स्ट्रोक के कुछ मरीजों के खून के क्लॉट में भी इन माइक्रोब्स को देखा गया है। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। कुछ समय पहले मैं एक डेंटिस्ट के पास गया। डेंटिस्ट मेरी नॉर्मल जांच कर रहा था। उसके पास एक बेहद शानदार डिवाइस थी जिसे three D cone beam imaging system कहते हैं, जिसके जरिए डेंटिस्ट आपके दांतों की जड़ों को देख सकते हैं और दांतों के नीचे पैदा होने वाली प्रॉब्लम्स या इन्फेक्शंस का पता लगा सकते हैं। कैरोप्रैक्टर से पहले मैं एक्सरे टेक्नीशियन था, इसलिए मुझे बहुत ज्यादा दिलचस्पी थी कि डेंटिस्ट क्या कर रहे हैं। जब मैं अपने दांतों को देख रहा था तब मैंने गौर किया कि मेरे एक दांत की जड़ में एक बड़ा काला छेद है। डेंटिस्ट ने भी उस छेद को देखा और कहा कि आपके दांत की जड़ में इन्फेक्शन है। मुझमें इसके कोई भी लक्षण नहीं थे। ये इन्फेक्शन असल में मेरे दांतों के बीचों बीच था और ये मेरे पूरे दांत को खोखला बना रहा था। ये मेरे दांत को खा रहा था। इस किताब के अनुसार लंबे समय तक बना रहने वाला इन्फेक्शन कई प्रॉब्लम्स खड़ी कर सकता है। इसके कारण आपको हार्ट की प्रॉब्लम भी हो सकती है। आपको अर्थराइटिस और कई दूसरी बीमारियों का भी सामना करना पड़ सकता है। वैसे ये प्रॉब्लम काफी आम है। अगर आप इस कंडीशन पर गौर करें तो इसे क्रोनिक एपिकल पेरीयोडोंटाईटिस कहते हैं। कई बार आपको इसके कोई भी लक्षण दिखाई नहीं देते। जैसे जैसे आप कुछ चबाते हैं, आप बैक्टीरिया को अपने जबड़े के लिम्फेटिक सिस्टम और पूरे शरीर में पहुंचाते जाते हैं। डॉक्टर लेवी कुछ बेहद चौंकाने वाले डेटा प्रस्तुत करते हैं। हर साल लगभग 15 से 25 मिलियन लोग अपनी रूट कैनाल सर्जरी करवाते हैं। डॉक्टर लेवी मानते हैं कि असल प्रॉब्लम आपके रूट कैनाल में पैदा होती है। प्रॉब्लम तब शुरू होती है जब रूट कैनाल की सर्जरी होती है। डॉक्टर दांत को खोलते हैं, उसके आसपास से पस को निकाल देते हैं और उस जगह को कीटाणु मुक्त करके उसे सील कर देते हैं। प्रॉब्लम यह है कि डॉक्टर उस जगह से बहुत सारा ट्यूब्यूल निकाल देते हैं। इन छोटी छोटी ट्यूब्स की लंबाई बहुत अधिक होती है। अगर आप इन्हें निकाल देते हैं तो आप दांतों के इम्यून सिस्टम को भी जड़ से उखाड़ देते हैं। उसके कारण पैथोजन्स आपके दांतों में प्रॉब्लम्स की शुरुआत कर सकते हैं, क्योंकि जब डॉक्टर इस प्रोसेस को अपनाते हैं उसके कारण इन पैथोजन्स से छुटकारा पाना बहुत कठिन हो जाता है।
इस प्रोसेस के बाद दांतों में छेद होने की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। लोगों के दांतों की जड़ों में इन्फ्लेमेशन रहने लगती है, उनके मसूड़े सूज जाते हैं और हार्ट अटैक से पीड़ित लोगों में इसका बहुत बड़ा कनेक्शन दिखाई देता है, जो बड़ी अनोखी और अजीब बात है। कई बार जब आप एक्सरे करवाते हैं तब भी इस प्रॉब्लम का पता नहीं चल पाता। आप अपने खून की जांच करके सी रिएक्टिव प्रोटीन की रीडिंग देखकर इस प्रॉब्लम का पता लगा सकते हैं, क्योंकि सी रिएक्टिव प्रोटीन को इन्फ्लेमेशन का एक बायोमार्कर माना जाता है। ये इन्फेक्शन आपके दांतों में हो सकता है, ये आपके मसूड़ों और जबड़े के काफी अंदर हो सकता है, ये आपके टॉन्सिल्स में भी पैदा हो सकता है। निरंतर और लंबे समय से इन पैथोजन्स के संपर्क में आते रहने से आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है, खासकर अगर आपका इम्यून सिस्टम इतना मजबूत नहीं है ताकि ये इनका मुकाबला कर पाए, क्योंकि ये पैथोजन्स बहुत ज्यादा ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस पैदा करते हैं। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस असल में एक ऐसी सिचुएशन है जहां बहुत सारे फ्री रेडिकल्स आपके शरीर को नुकसान पहुंचाने लगते हैं और उस सिचुएशन को रोकने के लिए हमारे शरीर में पर्याप्त एंटीऑक्सीडेंट्स भी मौजूद नहीं होते। जरा सोचिए कि आपका मुंह कितना गंदा रहता है। आपके मुंह में 500 से ज्यादा विभिन्न प्रजातियों के बैक्टीरिया, वायरस और फंगस मौजूद रहते हैं। मुंह में मौजूद ये माइक्रोब्स बाई प्रोडक्ट्स भी निकालते हैं, जो असल में टॉक्सिन्स ही होते हैं। ये टॉक्सिन्स आपके शरीर के विभिन्न हिस्सों में ज्यादा इम्यून रिएक्शन और ज्यादा इन्फ्लेमेशन पैदा कर सकते हैं। हमारा शरीर इस सिचुएशन से निपटने के लिए कई तरीके अपनाता है। उनमें से एक तरीका है क्लॉट का विकास करना। जब ये प्रॉब्लम लंबे समय तक बनी रहती है तब आपको आमतौर पर थकान महसूस होने लगती है, इन्फ्लेमेशन बनी रहती है, जबड़े में दर्द और दांतों में झुनझुनी होने लगती है। मेरी सिचुएशन में जैसे ही डॉक्टर ने मेरा दांत निकाला, मैंने महसूस किया कि मेरी पीठ और मेरी गर्दन की इन्फ्लेमेशन गायब हो गई थी। ये बड़ी दिलचस्प बात थी। अगर मैंने अपना एक्सरे नहीं करवाया होता तो मुझे कभी पता भी नहीं चल पाता कि दांतों में छेद होने का कारण कोई इन्फेक्शन था। यहाँ असल में हम बहुत ज्यादा बैक्टीरिया के लीक होने वाली सिचुएशन देखते हैं, जिसके कारण आपके इम्यून सिस्टम से छेड़छाड़ होने लगती है। उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि आपको ये इन्फेक्शन है, आपको थोड़ी थकान महसूस होती है, लेकिन आपको ये मालूम नहीं है कि इस थकान का कारण यही है या कुछ और है। आपको लगता है कि आपके इम्यून सिस्टम से छेड़छाड़ हुई है। आप सोचने लगते हैं कि कहीं आपके शरीर में बहुत ज्यादा ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस तो नहीं बढ़ गई है। इस स्थिति में आपको एक से दो ग्राम लाइपोसोमल विटामिन सी लेना चाहिए। ये कोई विटामिन सी कॉम्प्लेक्स नहीं है जिससे हम विटामिन सी की कमी को दूर करना चाह रहे हैं। हम मुख्य तौर पर एंटीऑक्सीडेंट के रूप में इसका इस्तेमाल करते हैं ताकि ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम किया जा सके। इस विटामिन सी की अनोखी बात यह है कि ये विटामिन सी आपके सेल्स के अंदर पहुंच सकता है। मैं आपको इसकी 500 मिलीग्राम मात्रा दिन में कई बार लेने की सलाह दूंगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि विटामिन सी वाटर सॉल्यूबल है और हम चाहते हैं कि ये आपके पूरे शरीर में प्रवाहित होता रहे। इस विटामिन सी की अच्छी बात यह है कि दूसरे एस्कॉर्बिक एसिड की तुलना में अगर आप इसकी बड़ी खुराक भी लेते हैं तो आपको दस्त का सामना नहीं करना पड़ेगा।
ऐसा करने से एंटीऑक्सीडेंट और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस का अनुपात बदलने लगेगा। अगर इसे लेने से आपको मदद मिलती है और आपको अच्छा महसूस होता है, अगर आपको लगता है कि आपके लक्षण दूर होने लगे हैं, तब आप ये पता लगाने की कोशिश कर सकते हैं कि आपको इस प्रॉब्लम का सामना क्यों करना पड़ रहा है। आप पता लगा सकते हैं कि क्या ये आपकी डाइट से जुड़ा हुआ है, क्या ये आपकी नींद और आपकी एक्सरसाइज या आपके दांत के इन्फेक्शन से जुड़ा हुआ है। ये इस विषय का एक बहुत छोटा सा अवलोकन है। मैं आपको ये किताब खरीदने की सलाह दूंगा। इस किताब में बहुत सारा डेटा दिया हुआ है। ये किताब बेहद दिलचस्प है और मैं इसका लिंक नीचे डाल दूंगा। अगर आपने एथेरोस्क्लेरोसिस और बायोफिल्म की कार्यप्रणाली पर बनाया गया मेरा वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे यहाँ देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।